Hello students, how are you all? I hope you all are fine. Today we are going to start our fourth standard computer subject. हम फोर्थ स्टैंडर्ड का कंप्यूटर सब्जेक्ट चालू करेंगे, ठीक है? हमारा third chapter algorithmic and flowchart, ठीक है? आज हम ये सब पढ़ेंगे। चलो start. Every activity has an sequence of step that need to be followed. कोई भी एक्टिविटी हम करते हैं वो स्टेप बाय स्टेप करते हैं ना। हर एक्टिविटी करने का स्टेप होता है। कुछ भी काम करो तो उसका क्या होता है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, फिर कुछ काम होता है। चलो first list the main step of the activity. पहले तो हमें पहले क्या करना पड़ता है, मेन स्टेप जो जो ज़रूरी है वो स्टेप को लिखना पड़ता है। Then for each main step देखो अलग अलग स्टेप का देखेंगे। लिस्ट द डिटेल, फिर क्या करते हैं, हर स्टेप का डिटेल डालते हैं वो स्टेप्स का, क्या डिटेल यानी जानकारी। Listing the step helping in carrying out the activity easily. अगर आप कुछ भी काम करते हो उसका डिटेल में लिखोगे, इसमें ऐसा काम करना है, तो क्या होगा, आपका काम आसानी से हो जाएगा। चलो एलोग्नेथिक, एलोग्नेथिक क्या होता है, the step written in an order to solve a particular problem is called an algorithmic. ये क्या होता है, एक स्टेप होता है, एक तरीका होता है जिस एक एक के बाद एक के बाद कोई भी काम करने का, प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक तरीका होता है। एक के बाद ये करेंगे, फिर उसके बाद ये, जैसे हम कुछ खाना बनाते हैं तो पहले क्या करते हैं, ऑयल गरम करते हैं, उसमें जीरा डालते हैं, मतलब एक के बाद एक स्टेप्स के वाइज बनाते हैं ना। जैसे कि हम कोई भी टेबल पढ़ते हैं तो पहले कैसे ज़ीरो से फिर वन, फिर मतलब एक एक चीज़ करते हैं ना। हाँ, तो उसी तरह क्या कोई भी प्रॉब्लम का सॉल्व करने का सॉल्यूशन होता है वो एक स्टेप के वाइज होता है, ठीक है, तो उससे कहते हैं, ठीक है। It is mainly written from planning and solving the problem. ये क्या होता है, प्लानिंग होता है कि किस तरह से हम सॉल्व करेंगे कोई भी चीज़ को, हम किस तरह से सॉल्व करेंगे। Algorithm has the following characteristic. इसके अंदर कौन से कौन से कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, तो एक तो इनपुट होता है, इनपुट। एन एल्गोरिथमिक में और मे नॉट रिक्वायर इनपुट. किसी चीज़ में इनपुट चाहिए होता है, किसी में नहीं। फिर आउटपुट, उसका आउटपुट क्या होता है, each algorithm is expanded to produce at least one result. इसमें से कुछ ना कुछ, कुछ भी हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो उसमें से कुछ ना कुछ रिजल्ट तो आता है ना। हाँ, वेरी गुड। तो इसमें भी क्या होता है, एक रिजल्ट तो निकलता ही, एक सॉल्यूशन मिलता है। कुछ भी प्रॉब्लम हम सॉल्व करते हैं उसका रिजल्ट तो आएगा, भले वो सक्सेस हो या फिर अनसक्सेस हो। चलो डिफाइननेस है ना, तो देखो each instrument instruction must be clear and simple. इसमें क्या आना चाहिए, जो भी हम इंस्ट्रक्शन जो भी हम कहते हैं वो एकदम क्लियरली होना चाहिए। फिटनेस, तो देखो अभी क्या है, the algorithm should come to the end after finite number of step. इसके बाद क्या होता है, एक ऐसा नहीं होता कंटिन्यू प्रोसेस होना चाहिए, इसके बाद एक एंडिंग पॉइंट भी होना चाहिए जहाँ पे ख़त्म हो, ठीक है? तो आपको ये समझ में आया? चलो, इसमें क्या होता है? पहले तो ये सॉल्विंग प्रॉब्लम प्रॉब्लम सॉल्विंग के स्टेप्स होते हैं, एक बाय एक ऑर्डर के हिसाब से, है ना? इसमें कौन से कौन से कैरेक्टर है? तो इनपुट, आउटपुट, डिफाइनेस डिफाइनेस और फिटनेस, ठीक है बच्चों? फिर चलो Flowchart देखेंगे। Flowchart क्या होता है? The step written in an allomatic can be represent diagrammatically with the help of the flow chart. इसमें क्या होता है, जो भी स्टेप्स हम लिखते हैं तो उसको क्या होता है, डायग्रामेटिक मतलब ड्राइंग के हिसाब से हम बता सकते हैं कि इसका ये होगा, है ना। Note the allomatic and flow chart are not required for a computer but are used by programmer to understand the program easily. ये कंप्यूटर के लिए ज़रूरी नहीं है, लेकिन है ना, ये क्या कंप्यूटर पे जो काम करता है वो कोई भी प्रोग्राम को समझने के लिए, आसानी से समझने के लिए यूज़ करता है। A flow chart is an diagram that represent a set of instruction. Flow chart क्या होता है, एक तरह का डायग्राम होता है जिसके वजह से क्या हम कुछ भी आसानी से समझ सकते हैं, वो अपने इंस्ट्रक्शन को रिप्रेजेंट करता है। जो भी हम चीज़ करते हैं तो उसमें हम डायग्राम के मदद से करेंगे तो समझने में भी आसानी होगा। तो देखो, a flow chart is an diagram that represent a set of instruction. ये Flowchart क्या होता है, एक डायग्राम होता है जो रिप्रेजेंट करता है हमने जो इंस्ट्रक्शन दिए उसको। Flow chart normally use standard symbols. देखो इसमें क्या होते हैं, सिम्बॉल्स हम यूज़ करते हैं to represent the different types of instruction. अलग अलग इंस्ट्रक्शन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम अलग अलग सिम्बॉल यूज़ करते हैं। This symbols are use to construct the flow chart. इसमें क्या करते हैं, Flowchart बनाने के लिए हम लोग क्या सिम्बॉल्स यूज़ करते हैं and show the step by step solution of to the problems. इसमें हम क्या एक के बाद एक के बाद एक के बाद सॉल्यूशंस प्रॉब्लम के देते हैं, ठीक है। The commonly commonly use symbols for drawing flow chart are given below. ये कॉमनली यूज़ वाले हैं, ये मतलब हम कॉमनली यूज़ करते हैं। तो देखो ये सिम्बॉल्स है, ये आपको दिख रहे हैं, ये एक दो तीन चार, ये क्या है, सिम्बॉल्स है। हाँ, टर्मिनेशन ये क्या के लिए यूज़ होता है, तो an oval shape indicates the start of end, start में यूज़ करते हैं या फिर एंड में ऑफ the process. ये कहाँ स्टार्ट में या फिर एंड में यूज़ करते हैं कुछ भी चीज़ के, ठीक है, कोई भी प्रोग्राम के। फिर प्रोसेस, ये प्रोसेस क्या है, रेक्टेंगुलर शेप का होता है। ये क्या नॉर्मली इंडिकेट किसको करता है, Flowchart, Flowchart के एक्स स्टेप्स को, ठीक है, एक्शन स्टेप। फिर देखो डाई डायमेंशन, डायमेंशन क्या है, it indicates question. ये क्वेश्चंस या फिर कुछ बेंच के बताता है कि प्रोसेस होने वाला है, टाइपिंग प्रोसेस, शेप्स, ये इसमें येस या नो टाइप का होता है, नो या नो गो होता है, ये बहुत सारे क्वेश्चन टाइप के चीज़ होते हैं। फिर ये क्या है, डेटा शेप। डेटा शेप में क्या होता है, इसमें क्या होता है, इंडिकेट्स इनपुट, इसमें इनपुट या फिर आउटपुट को हम बता, बता सकते हैं। क्या बता सकते हैं बच्चों, इनपुट या फिर आउटपुट प्रोसेस को, ठीक है बच्चों। ये आपने देखा, ये सब शेप्स क्या है, कॉमनली हम यूज़ करते हैं कोई भी प्रोग्राम को बताने के लिए। क्या है, ये हमारे सिम्बॉल्स है जो कॉमनली कंप्यूटर में कोई भी प्रोग्रामर यूज़ करता है अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए स्टेप बाय स्टेप तो इससे क्या होता है इजीली कोई भी चीज़ हम समझ सकते हैं। ठीक है, और ये भी है सर्कल दिख रहा है ये वाला। ये किसके लिए है? अ स्मॉल ये छोटा सा सर्कल FLOWCHART होता है। ये shape is use to indicate a jump in a process flow. ये जंप बताता है कितनी छलांग लगाई है, मतलब कंप्यूटर लैंग्वेज में थोड़ा अलग होता है। ठीक है बच्चों, फिर ये एरो, ये एरो देख रहा है आप, तो ये एरो किसके लिए यूज़ होता है? ये FLOWCHART का इंफॉर्मेशन बताता है इसमें। ठीक है बच्चों, वेरी गुड। तो आपने देखा ये सब क्या बता, तो बच्चों आपको इतना समझ में आया। चलो अभी एरिथमेटिक और and FLOWCHART to find the sum of the two number. अभी हम किसी चीज़ का सम फाइंड करेंगे तो हम किस तरह से करेंगे, चलो एरिथमेटिक का देखेंगे। तो पहले स्टार्ट करेंगे, फिर क्या करेंगे, इनपुट करेंगे, इनपुट फर्स्ट नंबर से ए, तो पहले हम ए नंबर डालेंगे, फिर वैल्यू, फिर हम क्या सेकंड नंबर से बी, फिर क्या करेंगे सम ए प्लस बी करेंगे, फिर उसका डिस्प्ले करेंगे सम और रुक जाएगा। ठीक है, तो ये देखो इस तरह से होगा, ए बी, फिर सम ए बी, फिर प्रिंट सम और ये स्टॉप। तो ये इस तरह से हमारा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होगा। देखो पहले हमने फर्स्ट क्या किया, स्टार्ट, फिर वे इनपुट किया वैल्यू ए में, फिर वैल्यू बी में, फिर दोनों को प्लस किया, फिर हमारा प्रिंट सम आया और फिर रुक गए। ठीक है बच्चों, फिर देखो अलग arithmetic and FLOWCHART to be converted. ये टेम्परेचर, थर्म टेम्परेचर फ्लोर और सेल्सियस का बताएँगे। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, temperature in Celsius, temperature in Fahrenheit. इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भी है लेकिन इसमें वैल्यू अलग अलग दी है। सेल्सियस की वैल्यू क्या दी है, सी, और फ़ारेनहाइट की वैल्यू क्या है, zero point, nine point zero है, क्या है nine point zero by five point zero into C Celsius plus thirty, thirty two है ना, इससे फिर हमारा प्रिंट एफ करेंगे, फिर हमारा क्या होगा, स्टॉप। ये मतलब कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा, है ना बच्चों। आपने देखा, फिर आपने ये प्रोसेस देखा किस तरह से ये सॉल्यूशन करना है, एक बार आप भी देख लेना तो आपको ये समझ में आएगा। ठीक है, पहले स्टार्ट होता है, फिर वैल्यू पुट it करते हैं, फिर उसको प्लस करते हैं, फिर उसका प्रिंट करते हैं, फिर ख़त्म होता है। फिर चलो देखते हैं operation used in FLOWCHART, क्या क्या यूज़ होता है FLOWCHART में। पहले मैथमेटिकली बेस्ड देखेंगे, क्या देखेंगे बच्चों, मैथमेटिकली बेस्ड। तो इसमें देखो प्लस क्या होता है, एडिशन के लिए होता है, ये किसी एग्जांपल ए प्लस बी, और ये क्या सब्ट्रैक्शन किसके लिए होता है, माइनस के लिए होता है, ए माइनस बी, है ना बच्चों। फिर ये मल्टीप्लिकेशन किस लिए होता है, कुछ भी इंटू करने के लिए, ये डिविज-, डिवीजन डिवाइड करने के लिए, पावर, ये देखो ये दिख रहा है आपको साइन, इसका पावर है। फिर डिविज-, रिमाइंडर, फिर रिमाइंडर भी फाइंड करते हैं। ये सब क्या है, मैथमेटिकली रिलेटेड होता है। ठीक है बच्चों, फिर रिलेट, रिलेशन ऑपरेट, ऑपरेटर्स देखेंगे तो ये क्या है, देखो ये क्या है, लेस देन की साइन है, ये लेस देन और इक्वल की है, मतलब कम भी है और उससे इक्वल भी है, ये दोनों इक्वल है। ये क्या है, not equal की साइन है, ये ग्रेटर देन की साइन है और ग्रेटर देन इक्वल की साइन है। ये आपको एग्जाम्पल्स दिए हैं, देखो A is, A is less than B है ना, ये देखो, ये सब क्या दिया है? एग्जाम्पल्स दिए आपको ए और बी का। ये क्या है? लेस देन की साइन है less than equal equal not equal greater than greater than not equal hope आपको ये समझ में आया ये कैलकुलेशन वर्क फिर देखो लॉजिकली अभी ये लॉजिकली वर्क कैसे होता है? लॉजिक के हिसाब से ये देखो एंड दिया है तो एंड का किस तरह से करेंगे, है ना? तो देखो रिजल्ट क्या होगा आपका? Is true क्योंकि ए देखो, पहले हमने देखा था ना ए इज़ ए ये क्या दिखाया है? ए स्मॉलर देन ये देखो बी स्मॉलर दिखाया है, फिर बी ये दिखाया है ना, ये सब क्या ग्रेटर देन और स्मॉलर देन का सिंबल्स दिया है, इसको अपने समझना है, ठीक है? फिर बताया ये फैक्ट ट्रू है कि नहीं है, ठीक है? ये नॉट को किया है और को किया है, ये सब सोल्यूशन किया है, ठीक है बच्चों? होप आपको ये समझ में आया। तो चलो एक और बात देख लेते हैं, हमने आज क्या क्या पढ़ा? तो Flowchart के बारे में पढ़ा। Flowchart में मोस्टली क्या होता है, उसमें सिम्बॉल्स हम यूज़ करके हम किसी भी चीज़ को समझ सकते हैं ना। हाँ, ये सब हमारे कॉमन सिम्बॉल्स है जो हम प्रोग्राम को आसानी से समझने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और Flowchart का मतलब क्या होता है, एक वो क्या होता है, एक यूज़ होता है जिसमें हम क्या शेप्स सिम्बॉल्स यूज़ करते हैं, जिससे हमें कोई भी प्रोग्राम आसानी से समझ सकते हैं, है ना। और हमने देखा था एलोमेट्रिक में कैरेक्टर्स देखे थे, उसमें कौन से इनपुट है, इनपुट में क्या होता है, इसमें हम एक भी डाल सकते हैं या फिर नहीं भी डाल सकते हैं, है ना। फिर आउटपुट में क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, वो उसका एक रिजल्ट भी निकलता है। फिर क्या होता है, डेफिनेट्स का क्या होता है कि उसमें कुछ इंस्ट्रक्शन क्लियरली दिखाते हैं, सिंपल वे में होता है। फिर फिटनेस वाला भी दिखाया था, उसमें क्या है, कुछ भी नंबर स्टेप टू स्टेप होता है, है ना बच्चों।
हाँ, तो आपको ये पता चला ना इसका मतलब क्या होता है, एक स्टेप होता है जिसमें हम एक ऑर्डर में लिखते हैं कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है बच्चों। हाँ, होप आपको ये वीडियो समझ में आया हो। Thank you for watching and listening the video.